हेलो एन वेलकम मैं हूँ प्रियांका स्वाकत करते हूं फिर से अपने चनल व्लॉगर प्रियांका में आप जानते ही हैं कि गर्मी और मॉनसून दोनों ही हमारी बॉड़ी हमारी हेल्थ और हमारी स्किन को इफेक्ट करता है अगर हम उसकी अच्छे से प्रोटेक्शन ना करें और मो criticize के श्यंहें आप प्षेक्ट करते ही हैं तो आज हमारी लाइफ से जुड़ी हमारी हेल्थ से जुड़ी हमारी स्किन से जुड़ी एक ऐसी ऐसी इन्फरमिशन आपको देना चाहती हूं उसके उपर आज वीडियो बेस है जो हमारी life के लिए हमारी survival के लिए बहुत ज़्यादा जुरूरी है और वो है पानी जी हाँ पानी आप जानते ही है कि पानी हमारी body में करीबन 70% भाग सारा पानी काई है लेकिन उसको कब पीना चाहिए क्यों पीना चाहिए कितना पीना चा पारे में वीडियो है तो अगर मेरी वीडियो आपको यूसफुल लगे तो प्लीज लाइक कीज़ेगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा तो वीडियो की शुराज करते हैं फर्स कोशन होता है कि कब पाने सौरी कितना पानी पी तो आप जो है अपनी body का weight measure करे उसको divide करें two से देन उसको divide करें eight से आपको शो होगा कि आपको कितना लिटर पानी पिना है एक दिन में second question होता है क्यूं पानी पिना है तो उसके बहुत सारे reason है वो मैं आपको एक एक करके बताऊंगी first कि हमारी body में toxin को ये remove करता है second हमें weight lose करने में बहुत बड़ा साथ देता है मतलब कि बहुत बड़ा हाथ है अगर आप weight lose करना चाहते हैं अपना तो सबसे ज़्यादा जरूरी है पानी पिना exercise होती रहेगी दवयां चलती रहेगी लेकिन first है आपको पानी पिना बहुत ज़्यादा जरूरी है third हमारे blood circulation क को हमारे heart को अच्छे से काम करने दता है और हमारे blood pressure को अच्छे से maintain करता है third हमारी healthy skin को हमारी skin healthy रही उसके लिए promote करता है cancer की risk को काफी हद तक reduce करता है काफी हद तक कम करता है और आपका energy level जो है वो बढ़ाता है ठीक है अब third question है कब पानी पिये तो जब आप morning में उठते हैं सुभा तो करीबन उठने के बाद खाली पेट आपको करीबन दो गलास पानी पीना है उसके बाद जब आप शावर ले ठार फ्लाट प्रेशर जो है maintain रहेगा उसके बाद आप खाना खाते है खाना खाने से आदा घंटा पहले पानी पी और खाना खाने के बाद करीबन तीस मिनट के बाद ही एक गलास पानी पी यह कि बीचमे पानी पीके आपको digestion प्रॉब्लम हो सकती है कि आपको कब्स की प्र आपने जो भी भी पाणी प्या है उसका कोई फाइदा नहीं हो राहोगा क्योंकि हमेशा पानी बैट कर पीना चीजिए रिलैक्स के पीना चीजिए और स्मॉल ग्लम्स में उसके छोटे-छोटे घट करके इस फाइदा होता不錯 बैठ कर पानी पीने से आपकी बॉड़ी में जो किड्नी है वो पानी को अच्छे से फिल्टर करती है अगर आप बैठ कर पानी पीते हैं इसकी बज़ अगर आप खड़े उकर पानी पेंगे तो आपकी जो किड्नी है वो पानी को अच्छे से फिल्टर नहीं कर पाएगी और आपको डाजिजिन में प्राब्लम होगी साती साथ करीब एक दिन में आठ से दस ग्लास पानी पीना बहुत ज़ादा जरूरी है डॉक्टर्स भी सबसे पहले ही कहते हैं कि आपको एक दिन में करीब दो लिटर पानी पीना ही चाहिए अगर आप नहीं पी पाने तो प्लीज आ आपका इनर्जी लेवल भड़ता हे train Energy level भड़ता है के अंक करें बहुत बड़ी मदद करता है pro health medicine and bring your skin tone natural glow लीक कर आता है pro health we swimming and nano skin tone में नहीं ख를गता है प्लस स्किंः बिमारियों से ऋमे के श्रीर को दूर करता है गुफ ही पानी तर인 Evening प्लड ऑगलोग एकावन पानी、 आप वही पीछे, आप कोज़ेगा। एक वही माथने पीधे प्लें मेगे लोगज के रुटते है आपडे त अपने पानी और से पहले, एक वही आप की बुटते हैं सिर्फर सिर्फ पानी पीने के वाई से तो यह मैं आपको रिक्रमेंड करूंगे कि किसी भी कोल्डिंग्स अच्छा यह होगा कि आप एक सस्ती सी पानी जो फ्री अफ कॉस्ट है उसे आप पिए क्योंकि कोल्डिंग होता है वह स्लो पॉजनर होता है आपकी बॉड़ी को धीर